Hello students, welcome again to learn with dhritiman. आज हम करने वाले हैं टेंथ क्लास का सेकंड चैप्टर का थर्ड पार्ट। दो पार्ट जो हैं वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने राज्यसभा और लोकसभा के बारे में जाना। आज हम करेंगे जिसमें हम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में जानेंगे। क्वेश्चन वन, संविधान के किस अनुच्छेद में उपलब्ध है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? तो ये अनुच्छेद आपको याद रखना है कि अनुच्छेद बावन में हमें यह मिलता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। संविधान के अनुच्छेद बावन में उपलब्ध है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, किस अनुच्छेद में है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी? देखिए अनुच्छेद बावन हमें यह पता चलता है वहां कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। तो अनुच्छेद तिरपन जो है उसमें यह उल्लेखित है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। दोनों की ही भाषा बदल गई है, दोनों याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, कार्यपालिका का औपचारिक या वैधानिक या नाममात्र का प्रधान कौन होता है? तो हम कई बार ये देख चुके हैं कि कार्यपालिका का औपचारिक या वैधानिक या नाममात्र का प्रधान कौन होता है, तो वो होते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रपति जो होते हैं वो कार्यपालिका के नाममात्र के प्रधान होते हैं और कार्यपालिका का जो वास्तविक प्रधान है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान की संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? संविधान की संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? तो देखिए कार्यपालिका में जो संघीय कार्यपालिका में उसमें होते हैं राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद व भारत का महान्यायवादी। ठीक है, संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद व भारत का महान्यायवादी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रपति पद के लिए क्या उम्र होनी चाहिए? राष्ट्रपति पद के लिए क्या उम्र होनी चाहिए? तो उसके लिए उम्र होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। ठीक है, याद रखना है लोकसभा का सदस्य नहीं पूछा है, यहाँ है कि लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। ठीक है, और उम्र क्या होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रपति भारतीय संसद और राज्यों के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, यह कथन कितना सत्य है? तो देखिए जो हमने देखा कि राष्ट्रपति के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए, पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, लेकिन लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। तो इसीलिए ये प्रश्न है कि भारतीय संसद तथा राज्यों के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, वो तो केवल क्या लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, ठीक है। तो ये कथन जो है वो पूर्णतः सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन शामिल होते हैं? तो कौन-कौन शामिल होंगे? संसद के दोनों सदन, लोकसभा और राज्यसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो शामिल होंगे, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे व संघीय क्षेत्र की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में संघीय क्षेत्रों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे? तो वो कौन सा संविधान संशोधन है जिसमें यह उल्लेखित है कि राष्ट्रपति के चुनाव में संघीय क्षेत्रों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे? तो यह वर्णित है सत्तरवां संविधान अनुच्छेद उन्नीस सौ बानवे। राष्ट्रपति के चुनाव की क्या पद्धति है? राष्ट्रपति के चुनाव की क्या पद्धति है? तो यह है एकल संक्रमणीय मत पद्धति और अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है गुप्त मतदान द्वारा। यहाँ पर हम प्रत्यक्ष रूप से मतदान नहीं करते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में, ठीक है। तो याद रखना है अप्रत्यक्ष निर्वाचन, एकल संक्रमणीय मत पद्धति और गुप्त मतदान के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है। क्वेश्चन इलेवन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति द्वारा संविधान का उल्लंघन किए जाने पर उसे महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है? तो महाभियोग का जो प्रावधान है, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है वह वर्णित है अनुच्छेद इकसठ में। याद रखना है राष्ट्रपति के बारे में हम तीन अनुच्छेद देख चुके हैं, जिसमें हमने अनुच्छेद बावन में देखा कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन में हमने देखा कि जो कार्यपालिका की जो शक्ति है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। अब हम देख रहे हैं अनुच्छेद इकसठ, जिसमें देख रहे हैं कि राष्ट्रपति के महाभियोग, राष्ट्रपति के ऊपर जो महाभियोग लगता है तो उसके बारे में कहाँ उल्लेखित है? अनुच्छेद इकसठ में। क्वेश्चन ट्वेल्व, राष्ट्रपति के महाभियोग में कितने सदस्य भाग लेते हैं? तो कितने सदस्य भाग लेंगे? यहाँ पर संसद के जो समस्त सदस्य हैं उनकी संख्या के एक बट्टा चार सदस्यों के हस्ताक्षर जो हैं वो राष्ट्रपति के महाभियोग में होते हैं। राष्ट्रपति के महाभियोग में प्रस्ताव कौन सा सदन ला सकता है? राष्ट्रपति के महाभियोग में प्रस्ताव जो है वो कौन सा सदन ला सकता है? तो देखिए कोई भी सदन ला सकता है, चाहे वो लोकसभा हो या राज्यसभा हो।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति इन दोनों का ही कार्यकाल कितने समय का होता है? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन दोनों का ही कार्यकाल का जो समय है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, राष्ट्रपति किन अधिकारियों को नियुक्त करता है? तो किस किस की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा होती है? देखिए यहाँ प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं, प्रधानमंत्री की सलाह से जो अन्य मंत्री हैं उनकी करते हैं, राज्यों के राज्यपाल की करते हैं। देखिए राज्यों के राज्यपाल की करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति जो हैं वो राज्यों के जो राज्यपाल हैं उन्हें शपथ नहीं दिलाते हैं, ये याद रखना है, ठीक है। उच्च न्यायालय व सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति करते हैं, महालेखा परीक्षक की करते हैं, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की करते हैं और विदेशों में जो राजदूत होते हैं इनकी सबकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो दोनों की संयुक्त बैठक बुलाने का कार्य करते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मंत्री परिषद के सदस्यों के बीच विभागों का वितरण कौन करते हैं? तो कौन-कौन से मंत्रियों को कौन-कौन सा विभाग दिया जाएगा? तो यह वितरण कर, करते हैं राष्ट्रपति, और किसकी सलाह पर? कार्यपालिका की सलाह पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत की समस्त सेनाओं का प्रधान सेनापति या प्रमुख कौन होगा? तो कौन होता है? भारत की समस्त सेनाओं का प्रधान सेनापति होता है राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में कानून बना, बनाने की शक्ति किसको प्राप्त है? प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में कानून बनाने की शक्ति किसको प्राप्त है? तो यह प्राप्त है संसद को। संसद को प्राप्त है प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में वो कानून बनाती है, लेकिन जो स्वीकृति जो है वो संसद की मिलने पर घोषणा युद्ध की कौन करेंगे? राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, संसद का अधिवेशन बुलाना जिसे हम कहते हैं आहूत करना, वह समाप्ति यानी सत्रावसान, और लोकसभा को निश्चित समय से पहले ही भंग कर देना, ये कौन कर सकते हैं? ये कर सकते हैं राष्ट्रपति, लेकिन अकेले राष्ट्रपति की सहमति नहीं होती है, वह प्रधानमंत्री की सलाह पर ही लोकसभा भंग करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, राज्यसभा के बारह सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार किसे है? तो ये हम कर चुके हैं कि बारह सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति को है राज्यसभा में।
क्वेश्चन नंबर 22, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके पद का कार्यभार कौन संभालता है? तो कौन संभालेगा? राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके पद का कार्यभार संभालते हैं उपराष्ट्रपति, जो कि राज्यसभा के सभापति होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, संसद द्वारा स्वीकृत प्रत्येक विधेयक कानून का रूप कब ग्रहण करेगा? संसद द्वारा स्वीकृत, संसद जब स्वीकृत करती है तो वो विधेयक होता है, लेकिन वो विधेयक जो है वो कानून तब बन सकता है जब राष्ट्रपति उस पर सिग्नेचर कर दें, ठीक है। तो राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद वो विधेयक जो है वो क्या बन जाता है? कानून बन जाता है। नेक्स्ट है, अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? अब एक और अनुच्छेद जो है वो आपको याद करने को यहाँ मिलेगा कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 123 के अंतर्गत है, ठीक है। अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। और जहीं जहां हम राज्यपाल की बात करेंगे तो अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल जो है वो अध्यादेश जारी कर सकता है। देखिए क्वेश्चन आ गया है कि राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो मैंने आपको बताया कि अनुच्छेद 213, अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, अध्यादेश कब जारी होता है? कब होता है अध्यादेश जारी? देखिए जब संसद का अधिवेशन ना हो, जब संसद का अधिवेशन ना चल रहा हो तब अध्यादेश जारी होता है। तो हमने देखा राष्ट्रपति जो हैं वो 123 अनुच्छेद के तहत और राज्यपाल जो हैं वह 213 के तहत अध्यादेश जारी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27, अध्यादेश संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के कितने समय तक लागू रहेगा? यह संसद के अधिवेशन प्रारंभ होने के 6 सप्ताह तक ही लागू रहेगा। क्वेश्चन 28, किसकी अनुमति के बिना कोई धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित नहीं हो सकता? किसकी अनुमति के बिना कोई धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित नहीं हो सकता? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन 29, अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या उल्लेखित है? तो इसका आंसर है कि राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा मंत्रिमंडल लिखित रूप में राष्ट्रपति को परामर्श दे। तो हमें क्या मिलता है अनुच्छेद तीन सौ बावन में? हमें मिलता है कि राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा जो है वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 30, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में क्या वर्णित है? तो राष्ट्रपति जो है वो आपातकाल की घोषणा करते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। तीन सौ छप्पन के तहत जो है वो राज्यों में आपात की स्थिति होती है। राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने से उत्पन्न संकटकालीन व्यवस्था होने पर राष्ट्रपति शासन लग जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, अनुच्छेद 360 क्या है?
अनुच्छेद 360 है वित्तीय संकट या वित्तीय आपातकाल की घोषणा, जो अब तक एक बार भी नहीं लगी है। वित्तीय संकट या वित्तीय आपातकाल की घोषणा जो है वो अनुच्छेद 360 के अंतर्गत की जाती है। तो आज हमने राष्ट्रपति से रिलेटेड सभी प्रश्न जो है वो यहाँ पर किए हैं और नेक्स्ट जो टॉपिक है वो इसी चैप्टर का होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.